NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT.
दोस्तों नमस्कार। हम सब शिक्षण क्षेत्र में बहुत सालों से काम कर रहे हैं। उस काम के दौरान हमें सफलता और अपयश दोनों मिला है। हमें अपयश क्यों मिलता है, यह हमें समझ लेना चाहिए। इसका कारण यह है कि हम किसी स्तर पर अटक गए हैं, कुछ तो अटका हुआ है और इस अटकने की वजह से हम खास आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। अब हम ये समझ लेंगे कि इस परिस्थितियों से हमें आगे कैसे निकलना होगा और अगर हम अटके हैं तो आखिर कौन से स्तर पर अटके हैं। हमने अब तक देखा है हमारी कक्षा में तीन स्तर के छात्र हैं। ये तीन स्तर अलग-अलग है। कौन सा है ये तीन स्तर? हमने देखा है हमारे छात्र में कुछ छात्र कम गति से सीखते हैं, कुछ मध्यम गति से और कुछ ज्यादा गति से। एक बार फिर से सुनिए, आपसे क्या कह रहा हूं। हमारी कक्षा के कुछ छात्र कम गति से सीख रहे हैं, कुछ मध्यम गति से और कुछ ज्यादा गति से। क्या आप इससे सहमत हो? पर इस सब में आपको एक बात भी पता होनी चाहिए कि उनकी जो सीखने की गति है वो हर एक विषय के बारे में अलग-अलग है। हम ऐसा नहीं कह सकते कि कोई छात्र सारे विषय में एक ही गति से सीखता है। हम ये भी नहीं कह सकते कि कोई छात्र हर विषय में ज्यादा गति से पढ़ रहे हैं। हमको ये समझना पड़ेगा कि हमारी कक्षा में हर एक छात्र विशेष है और हर एक दूसरे से अलग है, तो उनके सीखने की गति भी अलग ही होगी और इनके सीखने की गति अलग-अलग विषयों के लिए अलग-अलग हो सकती है। उदाहरण के तौर पर हम ये देखेंगे कि समझो हमने एक बच्चे को तैरने के लिए कहा, तो यह हो सकता है कि तैरना सीखने की उसकी गति ज्यादा हो। अगर उसी छात्र से आप गणित सीखने को कहो तो शायद उसकी गति कम हो सकती है। तो एक ही छात्र के बारे में हम देखते हैं वो तैरना और गणित अलग-अलग गति से सीखता है। किसी और छात्र में आपको इससे बिल्कुल अलग दिखेगा। ऐसा हो सकता है उसके गणित सीखने की गति ज्यादा हो लेकिन तैरना सीखने की गति कम हो। इसी का मतलब है किसी छात्र के पसंद अनुसार या इंटरेस्ट एरिया अनुसार उसकी गति कम या ज्यादा हो सकती है। ऐसे ही हम जब अपनी कक्षा में देखते हैं तो हमें यह समझता है कि छात्रों में दो अलग तरह की बुद्धिमत्ताएं हैं। ये कौन से दो प्रकार है? पहली बुद्धिमत्ता जो हमें कक्षा में दिखती है वो है भाषिक बुद्धिमत्ता और दूसरी है उसे कहते हैं गणित या फिर तार्किक बुद्धिमत्ता। इस भाषिक और गणितीय बुद्धिमत्ता के अनुसार हमारे छात्र कक्षा में तीन स्तर पर वितरित है। ऐसे छात्र जिनकी भाषिक और गणितिक बुद्धिमत्ता कम हो, मध्यम हो या ज्यादा हो।
फिर से एक बार दोहराता हूँ, हमारी कक्षा में हर छात्र विशेष है और हर छात्र की गति अलग-अलग है। लेकिन अगर पूरे तौर पर हम कक्षा की ओर देखते हैं तब हमें दिखता है कि कम गति, मध्यम गति और ज्यादा गति के छात्र हमारे पास है। जब हम इनको मूल्यांकन के तौर पर देखते हैं तब हम कहते हैं कि कम गति से सीखने वाला छात्र ये असर स्तर पर होता है। असर स्तर पर होने का मतलब क्या है? तो इसका मतलब यह है कि इन छात्रों को जो भी सिक्स सी है, जैसे लिखना और पढ़ना, इसमें भी दिक्कत आती है। ये छात्र उच्च स्तर पर भी स्ट्रगल कर रहे हैं। दूसरा जो स्तर है वो है नैस स्तर। नैस का मतलब ये ऐसे छात्र है जिन्होंने असर लेवल पार की है। अब वो कक्षा में अध्ययन निष्पत्ति और उसके कामों के सीखने की कोशिश कर रहे हैं। और तीसरा है पीसा स्तर। ये ऐसे छात्र है जिन्होंने नैस अध्ययन लेवल पार करके अब वे अधिक गति से आगे की चीजें सीख रहे हैं। तो मूल्यमापन के माध्यम से हम छात्रों के तीन स्तर करते हैं। हम करते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि शिक्षक ऐसे स्तर बना रहे हैं। शिक्षण व्यवस्था भी ये नहीं कहती है। हम सिर्फ इसलिए कहते हैं कि आपको आपकी कक्षा की रचना ध्यान में आ सके। आपकी कक्षा में हर विद्यार्थी एक ही स्तर पर नहीं है। आप देखेंगे वह अलग-अलग स्तर पर है और जो कि वो अलग-अलग स्तर पर स्थित है, इसलिए हमें यह सोचना चाहिए हम अपने छात्रों से किस तरह के संबंध रखते हैं, हमारा उनके साथ इंटरैक्शन कैसा है। इंटरैक्शन सिर्फ कक्षा के कारण है या उस छात्र के लिए है। हम ये पाएंगे कि हमारा इंटरैक्शन उनके साथ कक्षा की बतौर ज्यादा है, ना कि उस छात्र के लिए। अब ये आप समझ लेंगे कि असर लेवल, नैस लेवल और पीसा लेवल के छात्रों का मतलब क्या है। इसलिए हमें पहले यह समझना पड़ेगा आखिर ये स्तर क्या होते हैं, हमारा इस बारे में क्या विचार है। असर लेवल का मतलब है जिन छात्रों को बेसिक क्रिया भी कठिन हो जाती है, जिनको बेसिक ही करना कठिन है। तो ये बेसिक क्रिया कौन सी होती है? पढ़ने के बाद हमें पता चलता है कि असर यानी annual status of education report ये एक सर्वे होता है। ये सर्वे में हम ये पाते हैं कि हमारे महाराष्ट्र या हमारे देश में बहुत सारे छात्र असर लेवल पर है। असर में हम क्या मूल्यमापन करते हैं? असर लेवल में यह देखा जाता है कि दूसरी कक्षा से आठवीं कक्षा के छात्रों को पढ़ना कितना आता है और गणित में भागाकार कितने छात्रों को आता है। भाषा में उनकी वाचन क्षमता और गणित में उनका अंक ज्ञान, संख्या ज्ञान और गणितीय क्रियाएं देखी जाती है। ये देखने के लिए कौन सी प्रक्रिया होती है? जब वे सर्वे के लिए जाते हैं तब वे क्या देखते हैं? आपको तो पता ही होगा कि यह सर्वे स्कूल में नहीं होता है, यह सर्वे गांव में घर पर होता है और वहां पर यह देखते हैं कि गणित में छात्र को भागाकार करने दिया जाता है।